तो हम लोगों ने चर्चा की कि किस प्रकार जो प्रकाश का वेग है निर्वात में वो सभी फ्रेम में एक जैसा रहता है। ये प्रयोगों से भी निकला और जो मैक्सवेल के इक्वेशन है उनसे भी निकला। और इस तथ्य को लेते हुए आइंस्टीन ने ये दो पोस्टुलेट्स बनाए जिनकी हमने पिछली बार चर्चा की। एक तो कि जो प्रकृति के नियम हैं वो सभी इनर्शियल फ्रेम्स में, सभी जड़त्वीय फ्रेम में एक जैसे ही रहेंगे, एक ही उनका इक्वेशन होगा, एक ही समीकरण होगा, एक समान होंगे। और जो प्रकाश का वेग है निर्वात में वो सभी जड़त्वीय फ्रेमों में बराबर होता है। इसको मान करके ही आगे की थियरी डेवलप करनी है। तो वैसी हालत में हमें गैलीलियन ट्रांसफॉर्मेशन को तो बदलना पड़ेगा, क्योंकि गैलीलियन ट्रांसफॉर्मेशन के अनुसार ऐसा तो नहीं हो सकता है। तो उसकी जगह क्या, तो जो नया ट्रांसफॉर्मेशन इक्वेशंस का सेट बनता है जिसमें ये चीज़ होती है और ये चीज़ होती है, उसको हम लोग कहते हैं Lorentz transformation. Lorentz transformation equations, ये गैलीलियन ट्रांसफॉर्मेशन की जगह लेने वाले हैं। तो हम फिर वही एस और एस प्राइम की बात करेंगे। एस प्राइम एस की अपेक्षा एक्स दिशा में we velocity से चलेगा और एक्स और एक्स प्राइम एक्सिस बराबर एक ही लाइन पर होंगे और वो स्लाइड करेंगे एक दूसरे के ऊपर। वाई वाई एक्सिस जो हैं वो समानांतर होंगे, जेड एक्सिस दोनों के समानांतर होंगे, जैसा हम हमेशा लेते आए हैं वैसा ही होगा। तो सारा मोशन एक्स डायरेक्शन में है, वाई और जेड डायरेक्शन में किसी प्रकार का कोई दोनों फ्रेम्स के बीच में मोशन नहीं है। तो हम ये उम्मीद करेंगे कि वाई में और जेड में उसमें कोई इक्वेशंस में परिवर्तन नहीं होगा। गैलीलियन ट्रांसफॉर्मेशन के समय था वाई प्राइम बराबर वाई, जेड प्राइम बराबर जेड, वैसा ही यहाँ भी होगा। इसको हम और पीछे से भी साबित कर सकते हैं। ये प्रकृति के नियमों का स्वरूप सभी जड़त्वीय फ्रेमों, फ्रेमों में एक समान होता है, इसका उपयोग करके हम उसको साबित भी कर सकते हैं, लेकिन यहाँ हम इसको लेकर चलते हैं। और x जैसे x prime था x minus V T, तो x prime में x भी है और t भी है, जो गैलीलियन ट्रांसफॉर्मेशन में था x prime बराबर x minus V T. तो x prime के एक्सप्रेशन में x भी आता है और t भी आता है। तो इसी प्रकार हम ये भी सोच कर चलेंगे कि जो t prime का एक्सप्रेशन होगा उसमें भी x भी आएगा और t भी आएगा। तो हम शुरुआत यहाँ से करेंगे। हम मानकर चलेंगे कि जो x prime है, जो पहले x minus we T होता था, उसमें x रहेगा, t रहेगा, तो उसको हम लिखते हैं a x plus B T. अभी हम देखेंगे कि a का क्या मान होना चाहिए, b का क्या मान होना चाहिए। अगर ये गैलीलियन ट्रांसफॉर्मेशन होता तो a का मान वन होता, b का मान माइनस we होता। अभी हम देखेंगे कि इसका क्या आने वाला है। Y prime और z prime हम मान करके चलेंगे कि y prime बराबर y है, z prime बराबर z है, और t prime के लिए हम मानेंगे, t prime के लिए ये बराबर है कुछ let's say d x plus कुछ f t, ये सब कांस्टेंट्स हैं, a b d f, ये सब कांस्टेंट्स हैं। ये कांस्टेंट्स किस पर डिपेंड करेंगे? जो फ्रेम की वेलोसिटी है, एस प्राइम फ्रेम की जो वेलोसिटी है एस के प्रति, उस पर ये डिपेंड करेंगे। जैसे बी अगर गैलीलियन ट्रांसफॉर्मेशन होता तो ये माइनस we होता। इसी प्रकार से ये ए बी डी एफ जो कांस्टेंट्स हमने लिए हैं, ये वेलोसिटी जो फ्रेम की है उस पर निर्भर कर सकते हैं। अब इनके मान हम कैसे निकालें, ए बी डी और एफ के मान हम कैसे निकालें? तो हम एक इवेंट लेते हैं। आपको याद होगा हमने इवेंट की चर्चा की थी। जब हम एक्स वाई जेड लोकेशन बताएंगे कहाँ और टाइम बताएंगे कहाँ, इस टाइम पर यहाँ, इसको हम इवेंट कहते हैं। तो हम एक इवेंट लेने वाले हैं। हमारा जो फ्रेम है एस फ्रेम ये है और एस प्राइम फ्रेम जो है वो ये है, ये इधर भी वेलोसिटी से चल रहा है, और t बराबर जीरो पे और t prime बराबर जीरो पे ये ओरिजिन्स एक दूसरे के ऊपर हैं। हमने हमेशा अपने इक्वेशंस में ये लिया है कि जो ये s prime है ये जिसमें क्रॉस कर रहा है, ये एक्सिस जिस समय इस एक्सिस को क्रॉस कर रहा है, ये ओरिजिन जिस समय इस ओरिजिन को क्रॉस कर रहा है, तो वो हमारा t बराबर जीरो है, वो हमारा t prime बराबर जीरो है। तो हम एक इवेंट ले रहे हैं जिसमें x बराबर vt है, y बराबर जीरो है, z बराबर जीरो है और टाइम t है।
और ये एस फ्रेम से डिस्क्रिप्शन है, एक्स वाई जेड टी हमने सब बता दिया। क्या है ये, ये क्या है? ये इस ओरिजिन का, इस एस प्राइम के ओरिजिन का एस की अपेक्षा कोऑर्डिनेट है टी टाइम पे। तो टी टाइम पे ये ओरिजिन ओ प्राइम कहाँ पहुँच गया, वो इवेंट है ये एक्स बराबर वी टी पर पहुँच गया, क्योंकि we velocity से आगे चल रहा था ये, और टी बराबर जीरो पे ये ओरिजिन यहाँ था, तो वी टी डिस्टेंस ये आगे बढ़ा है, वाई डायरेक्शन में जेड डायरेक्शन में जीरो है। अब इसी इवेंट को अगर एस प्राइम फ्रेम से देखते तो कहाँ होता ये इवेंट, कहाँ पर हुआ ये इवेंट? ये इसी ओरिजिन पर हुआ, क्योंकि ये ओरिजिन यहाँ पहुँचा, ओ प्राइम, ये ओ प्राइम ओरिजिन यहाँ पहुँचा, ये है इवेंट। तो अगर एस प्राइम में पूछेंगे कि भाई ये कहाँ हुआ ये इवेंट, तो ओरिजिन पर हुआ, तो इसका एक्स प्राइम बराबर जीरो होना चाहिए और टी कुछ टाइम होगा उस फ्रेम में। तो ये है एस फ्रेम का डिस्क्रिप्शन। और एस प्राइम फ्रेम का अगर डिस्क्रिप्शन देखें तो x prime should be zero, y should be zero, z should be zero और टी का कुछ वैल्यू टी प्राइम होगा। अब इस सूचना को आप यहाँ रख दीजिए, एक्स प्राइम बराबर जीरो है और कुछ टी प्राइम है, इस सूचना को आप यहाँ रख दीजिए। तो अगर हम एक्स प्राइम बराबर जीरो है यहाँ रख दें तो एक्स प्राइम बराबर जीरो, आप इसको कुछ इक्वेशन का नंबर दे सकते हैं, हम इस इक्वेशन में रख रहे हैं, इस इक्वेशन में रख रहे हैं, तो क्या मिला, एक्स प्राइम बराबर जीरो। इधर क्या है, ए, एक्स बराबर क्या है, एक्स बराबर है वी टी, तो ये हो गया V T plus B into T. तो क्या मिला, यहां से आप टी को कॉमन ले लीजिए, तो A V plus B into T बराबर जीरो। और ये बात हर टी के लिए लागू है, कोई भी टी का वैल्यू लीजिए, करस्पॉन्डिंग यहाँ वी टी ले लीजिए, वो ओरिजिन का पोजीशन बताएगा, और ये बात हर एक टी के लिए लागू होगी। अर्थात क्या होना चाहिए, इससे क्या पता चला, A V plus B should be zero, और इसलिए जो बी है उस बी का माइनस ए वी इसके बराबर इसको होना चाहिए। तो इसलिए यहाँ अगर इस बात को हम रख दें, बी की जगह माइनस ए वी रख दें, तो देखिए ये इक्वेशन क्या बनता है, ये इक्वेशन बनता है एक्स प्राइम बराबर ए एक्स और बी की जगह हम रखेंगे माइनस ए वी, तो minus A V into T, और ए को अगर आप कॉमन ले लें तो ये होगा A x minus V T.
तो हमें एक कांस्टेंट से तो मुक्ति मिली। हमारा x prime हमेशा इस तरह का होना चाहिए, a into x minus V T, इस प्रकार का ये होना चाहिए। तो इसको हम दोबारा यहाँ लिख लेते हैं, x prime बराबर a x minus V T, x prime बराबर a x minus V T, और y prime और z prime में परिवर्तन नहीं है, y prime बराबर y, z prime बराबर z, और t prime यानी t prime d x plus f t, d x plus f t. A, D और f इनके मान हमें प्राप्त करने हैं और इसके लिए हम एक इवेंट्स लेंगे। मान लें जो x axis और y axis जिस समय एस फ्रेम के और एस प्राइम फ्रेम के कोइंसाइड कर रहे हैं, यानी जिस समय में ठीक यहाँ क्रॉस कर रहा है, ये एस प्राइम फ्रेम जिसमें ठीक क्रॉस कर रहा है ओरिजिन पे, ओ प्राइम ओ के ऊपर ही है, उस समय सोचिए कि यहाँ से एक प्रकाश की तरंग फैलती है सभी तरफ। तो आप मान लें ओ प्राइम ओ क्रॉसिंग के समय, क्रॉसिंग के साथ प्रकाश की एक तरंग इस ओरिजिन से ओ या ओ प्राइम से सभी ओर फैलती है, सभी ओर फैलती है। समय बीतता है, तरंग दूर दूर तक पहुंचती है। तो अब देखिए हम तीन इवेंट्स यहां लेने वाले हैं और तीन इवेंट्स में से हमारा पहला इवेंट है जिसमें ये जो एस फ्रेम से हम अगर देखें तो हमारी तरंग यहां पहुंच गई है, यहां पहुंच गई है। कब पहुंचेगी? यहां टी समय में पहुंचेगी। और टी समय में प्रकाश की तरंग कितनी दूर चलेगी? सी टी दूर चलेगी। इसलिए ये जो डिस्टेंस होगा ये सी टी डिस्टेंस होगा। ये ये हमारा इवेंट है, प्रकाश की तरंग टी समय पे यहां पहुंच गई। तो अगर हम इसको लिखें इवेंट वन, तो इस इवेंट का एक्स कोऑर्डिनेट कहां पर यह इवेंट हुआ? सी टी पे, y zero, z zero, कब? टी समय पे। अब इसी को आप, इसी इवेंट को एस प्राइम से देखें। एस प्राइम में क्या हो रहा है? ये तरंग यहां पहुंची है, इसको एस प्राइम से भी देखा जा रहा है। तो एस प्राइम से अगर देखा जा रहा है तो कुछ टाइम उसका और होगा टी प्राइम, और उतनी दूर के, उतनी देर के अंदर में वो सी इंटू टी प्राइम इतना दूरी चलेगी। तो पहले हम ट्रांसफॉर्मेशन इक्वेशन से लिखें उसको। एक्स प्राइम, एक्स प्राइम क्या होगा? एक्स प्राइम होगा ए इंटू एक्स, एक्स का मतलब सी टी और माइनस वी टी, ये इतना A T C minus V. और टी प्राइम को अगर हम यहां से लिखें टी प्राइम, तो टी प्राइम बराबर है डी इंटू एक्स, यानी D into C into T और प्लस एफ टी। यहां से भी आप टी कॉमन ले लें तो डी सी और प्लस एफ इतना इंटू टी ऐसा। लेकिन एक्स प्राइम को सी इंटू टी प्राइम के बराबर होना है, एक्स प्राइम बराबर होना है सी इंटू टी प्राइम। यहां पे हम दूसरे पोस्टुलेट का उपयोग कर रहे हैं, आइंस्टाइन का दूसरा पोस्टुलेट है स्पेशल थियोरी ऑफ रिलेटिविटी का। सभी फ्रेमों में, सभी जड़त्वीय फ्रेमों में प्रकाश का वेग समान होता है निर्वात में, उसका उपयोग कर रहे हैं। एस प्राइम में भी ये वेग सी है, इसलिए एक्स प्राइम बराबर सी टी प्राइम है। अब आप यहाँ भाग लगा लीजिए तो क्या मिला? सी बराबर, यहाँ भाग लगाया हमने, यहाँ भी भाग लगा लीजिए तो ये टी कट गया, तो क्या मिला? ए सी माइनस we ऊपर, ए सी माइनस we ऊपर और नीचे डी सी प्लस एफ। और इसको आप थोड़ा खोल लीजिए तो क्या बना? D into C square plus C F, F into C बराबर ए इंटू सी और माइनस we, ऐसा। ये ए में, एफ में और डी में हमारा, हमारे पास एक इक्वेशन मिल गया। इस इक्वेशन को हम रख लेते हैं कहीं। D into सी स्क्वायर और प्लस एफ इंटू सी बराबर ए सी और माइनस we. ये हमारा पहला इक्वेशन हमें मिल गया।
और अब हम दूसरा इवेंट एक लेते हैं, वही तरंग जो फैल रही है वो इस एक्स एक्सिस पर यहां पहुंच गई, सी टी डिस्टेंस पीछे सभी तरफ फैल रही है, वो ऐसा फैल रही है। तो एक इवेंट हमने लिया था कि ये तरंग यहां पहुंची, दूसरा इवेंट हमने लिया कि टी समय पे तरंग यहां पहुंची। तो इस इवेंट के लिए हम लिखेंगे, तो ये हमारा सेकंड इवेंट है और इसके लिए अगर आप देखें x बराबर माइनस सी टी, वाई बराबर जीरो, z बराबर जीरो और समय t। और इसको अगर हम इसका ट्रांसफॉर्मेशन करें, यही इवेंट s prime से कहां दिखाई देगा, तो उसके लिए हम लिखेंगे x prime बराबर a into x, x यानी माइनस सी टी, तो माइनस सी टी और फिर माइनस वी टी, ऐसा ये होगा x prime, अर्थात minus a t c plus v. और टी प्राइम लिखिए, टी प्राइम बराबर d into x, x है माइनस सी टी, तो minus d into c into t और plus f into t. Common ले लें तो ये minus D C plus F और बाहर टी। लेकिन एस प्राइम में प्रकाश सी वेग से सब तरफ चलता है और इसलिए अगर इस इवेंट को देखना है जो एक्स प्राइम एक्सिस पर है तो टी प्राइम टाइम में उसको सी टी प्राइम डिस्टेंस चलना पड़ेगा, अर्थात ये जो एक्स प्राइम है इसको होना चाहिए माइनस सी टी प्राइम, इतने डिस्टेंस चलना है, C T C T prime distance चलना है और बाईं तरफ है इसलिए एक्स प्राइम बराबर माइनस इतना। अब भाग लगा दें, यहां भाग लगा दें और यहां भाग लगा दें, यहां का माइनस और यहां का माइनस आप काट लें तो भाग लग के हुआ ये c बराबर इतना बटा इतना, c बराबर। यहां देखें इसको इससे भाग लगाएं, t को काट डालें और माइनस हट चुका है, a c plus v, a c plus v और ये टी हट करके माइनस डी सी और प्लस एफ। और इसको भी खोलिए, minus D C square, minus D C square और प्लस एफ सी।
ये बराबर ए सी प्लस we. ये हमारा दूसरा इक्वेशन है। इसको भी हम वहाँ लिख लेते हैं पुराने वाले के पास में, माइनस डी सी स्क्वायर, तो माइनस डी सी स्क्वायर और plus F C, plus F C बराबर ए सी प्लस we. ये दूसरा इक्वेशन है। और एक इक्वेशन हमें और चाहिए क्योंकि तीन अननोन क्वांटिटीज हैं, हमें ए का भी मान निकालना है, डी का भी मान निकालना है, एफ का भी मान निकालना है, तो एक और इक्वेशन चाहिए, इसलिए हम एक और इवेंट लेंगे। और इस बार का हमारा इवेंट है कि टी समय पे जो तरंग फैलती है तो यहाँ कहीं पहुँच रही है, टी समय पे यहाँ पहुँच रही है, सी टी डिस्टेंस ऊपर पहुँच रही है, सब तरफ फैलना है इसको। टी समय पर यहाँ भी पहुँचना है, टी समय पर यहाँ भी पहुँचना है, टी समय पर यहाँ भी पहुँचना है, सब तरफ फैलना है। इस इवेंट को देखें, इस इवेंट को देखें कि टी समय पर ये यहाँ पहुँच गई है, तो ये इवेंट थ्री है। क्या है इस बार? एक्स प्राइम बराबर जीरो, इस जगह के लिए एक्स, एक्स बराबर जीरो, यहाँ पर एक्स बराबर जीरो है और वाई बराबर सी टी है और जेड बराबर जीरो है और समय टी है। और ये इवेंट एस प्राइम फ्रेम से अब कहाँ दिखेगा और कब दिखेगा? तो टी प्राइम समय पे दिखेगा और उसके कोऑर्डिनेट्स क्या होंगे? तो फिर से हम वही काम करेंगे, अपने इक्वेशन का इस्तेमाल करेंगे, एक्स प्राइम बराबर ए, इस बार एक्स की जगह हमें ये जीरो रखना है तो ये जीरो हो गया और माइनस वी टी ऐसा, ये एक्स प्राइम है। और वाई प्राइम बराबर वाई है तो वाई प्राइम बराबर वाई और वाई का मतलब है सी टी, ये इतना, जेड बराबर जीरो और समय है किस टी प्राइम। टी प्राइम को देखें, टी प्राइम बराबर, टी प्राइम बराबर डी इंटू एक्स, एक्स की जगह जीरो है और एफ इंटू टी, तो एफ इंटू टी ये बना। अब ये जो इवेंट है एस प्राइम के ओरिजिन से कितनी दूर है, तो एस प्राइम के ओरिजिन से अगर हमें डिस्टेंस चाहिए और मुझे कोऑर्डिनेट्स पता है, एक्स प्राइम पता है, एक्स वाई प्राइम पता है और जेड प्राइम पता है, तो हम कैसे लिखेंगे? जो डिस्टेंस है from O prime in S prime. S prime में देख रहे हैं हम अब, तो ये जो डिस्टेंस है वो डिस्टेंस अगर d है तो d का जो स्क्वायर होगा वो होगा x prime का स्क्वायर प्लस y prime का स्क्वायर प्लस z prime का स्क्वायर, और वो कितना बनेगा, x prime का स्क्वायर कीजिए a square v square t square plus y prime का स्क्वायर कीजिए c square t square, z prime बराबर जीरो है, तो ये इतना डिस्टेंस का स्क्वायर बना। और t prime समय पे तरंग यहां है, तो जो ओरिजिन से दूरी है वो c इंटू टी प्राइम होनी चाहिए, क्योंकि c velocity से तरंग चल रही है, तो t prime समय में उसको c into T prime distance चलना है, और ओरिजिन से शुरू हुई थी, t prime बराबर जीरो पे शुरू हुई थी, इसलिए this should also be equal to c square t prime square. ये इसको इतने के भी बराबर होना पड़ेगा, c square t prime square. और t prime हमारा है f इंटू टी, तो इसलिए ये बराबर हो गया f square c square और f square और टी स्क्वायर। ये सब एक दूसरे के बराबर है। डी स्क्वायर बराबर इतना है, डी स्क्वायर बराबर इतना है, ये बराबर इतना है, ये सब एक दूसरे के बराबर हैं। तो आप देखिए ये और ये बराबर है, तो यहां से हम इक्वेशन लिखेंगे अपना, टी स्क्वायर कट जाएगा, क्या बचेगा, a square v square plus c square बराबर सी स्क्वायर एफ स्क्वायर। ये अपना तीसरा इक्वेशन बन गया। अब हमारे पास तीन इक्वेशंस हैं और तीन अननोन क्वांटिटीज भी हैं, तो अब देखिए हम यहां से क्या कर सकते हैं। तो पहले दोनों इक्वेशन से हम d को हटाने की कोशिश करते हैं। इन दोनों इक्वेशंस को आप जोड़ दीजिए, वन और टू को आप जोड़ दीजिए, तो d खत्म हो जाएगा, a और f में रिश्ता मिलेगा हमें। यहां भी a और f में रिश्ता है, वहां से हम a का और f का मान निकालेंगे। तो इन दोनों को आप जोड़िए, वन प्लस टू ऐसा करिए, क्या हुआ, ये कट गया, ये हो गया टू इंटू एफ सी बराबर, जोड़िए A C plus A C two A C, और यहां माइनस ए वी और प्लस ए वी खत्म, तो ये बना। और इससे क्या पता चल रहा है, इससे पता चल रहा है कि एफ बराबर ए है।
ए और एफ दोनों बराबर हैं। और इस सूचना को आप थ्री में रख दीजिए, इसको आप थ्री में रखें, इस सूचना का इस्तेमाल आप करें तीन में, इक्वेशन नंबर तीन में। क्या मिला, क्या मिला? ए और एफ को रख दीजिए, इस एफ की जगह ए रख दीजिए, तो आपको मिला A square V square plus C square बराबर A square V square plus C square बराबर A square C square. F की जगह हम ए रख रहे हैं, A square C square, A square C square, अर्थात सी स्क्वायर बराबर, इसको उधर ले चलें, A square common C square minus V square, अर्थात ए स्क्वायर बराबर सी स्क्वायर बटा C square minus V square, ऊपर नीचे सी स्क्वायर से भाग लगा दें, वन बटा वन बटा one minus V square by C square, अर्थात ए बराबर one by square root one minus V square by C square, और एफ भी इतना ही है। ये दो चीजें अपने को पता चल गई, ए पता चल गया और एफ पता चल गया, अब केवल डी निकालना है। और इस डी को निकालने के लिए अब हमें ए का वैल्यू पता है, एफ का वैल्यू पता है, तो डी निकालने के लिए आप किसी एक का इस्तेमाल कर लीजिए, एक वन का या टू का, किसी एक का इस्तेमाल कर लीजिए। तो वन का इस्तेमाल कर लेते हैं, हमें ए का और एफ का वैल्यू पता है। D C square, D C square बराबर या प्लस एफ इंटू सी यानी ए इंटू सी बराबर, इसको खोल लीजिए, ए इंटू सी और माइनस ए इंटू we, और ये ए इस ए सी से इस ए सी का काम तमाम, तो और सी स्क्वायर से वहां भाग लगा दीजिए, तो डी बराबर बना, ये कट गया, minus A V by C square, और ए का पता है अपने को, ए जो है वो है minus V square by C square, ऐसे लिख लेते हैं, और बटा square root one minus V square by C square. ये देखिए ए का मान हमें पता है, ये ए का मान हमें पता है, तो हमने ए की जगह पर वन बाई और ये लिख दिया यहाँ स्क्वायर नहीं है, सो v यहाँ है, c स्क्वायर यहाँ है और ए के स्थान पर ये पूरा है, ये माइनस है। तो अब तीनों के पता चल गए अपने को। अब हम अपने इक्वेशंस पूरे पूरे लिख सकते हैं। इसको लिखिए x प्राइम के इक्वेशन को। X प्राइम बराबर क्या? X प्राइम बराबर a into x minus V T, और a क्या है? A ये है, तो इसलिए ये बना x माइनस वी टी बटा square root one minus V square by C square. ये x प्राइम बना। इसके बाद आए y प्राइम, वो तो ठीक है, y प्राइम बराबर y है, z प्राइम बराबर z है। T प्राइम, t प्राइम बराबर d इंटू x, d यहां है देखिए, d इंटू x करेंगे तो x v by C square और नीचे ये, ये d इंटू x आने वाला है, और f इंटू t, f ये है, तो इसको अगर आप लिखें dx माइनस एफ टी, ये dx plus F T, dx plus F T लिखें तो d के स्थान पर है minus v by C square और नीचे square root one minus v square by C square into x और प्लस एफ इंटू टी, और एफ देखिए एफ यहां पर है, तो ये है plus t divided by square root one minus v square by C square. और इसको एक जगह इकट्ठा कर लीजिए और टी प्राइम का पूरा एक्सप्रेशन लिखिए, तो ये है टी माइनस इतना, t minus v x by C square और पूरे का बटा one minus v square by C square. अब हमारा पूरा काम खत्म हो गया। ये जो है यही है, यही है Lorentz Transformation, इसी को कहते हैं हम Lorentz Transformation इक्वेशन। ये Lorentz Transformation इक्वेशंस है जिन्होंने कि गैलीलियन ट्रांसफॉर्मेशन का स्थान लिया है। अगर प्रकाश का वेग सभी फ्रेम्स में, सभी जड़त्वीय फ्रेम्स में एक ही होना है तो गैलीलियन ट्रांसफॉर्मेशन की जगह हमें ये समीकरण इस्तेमाल करने होंगे।